नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है quality and fact for UPSC NET के मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, previous year question paper lecture series के अंदर ये मेरा 18वां लेक्चर है और इसके अंदर मैं जुलाई 2016 के क्वेश्चन पेपर को आपके सामने डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन है, प्लेटो के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से कथन सही नहीं है? विचार तत्व होते हैं, बिल्कुल इन्होंने बोला है विचार तत्व होते हैं। उसके बाद है विचार सभी चीजों के सार होते हैं, ये भी सही बात बोली इन्होंने कि विचार क्या है, आपके चीजों से निकलते हैं, ठीक है। विचार चीजों के प्रतिबिंब होते हैं, ये बिल्कुल गलत है। इन्होंने जो गुफा और गुफाओं का जो एक एग्जाम्पल दिया है इन्होंने, गुफा और परछाइयों का एग्जाम्पल, उसके अंदर इन्होंने क्लियर किया है कि प्रतिबिंब कभी भी विचारों से नहीं निकलते, प्रतिबिंबों से विचार निकलते हैं, लेकिन विचार चीजों के प्रतिबिंब नहीं होते हैं। डी तो इनका करेक्ट है, विचार सार्वभौमिक होते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है केवल सी गलत है इसमें। क्वेश्चन नंबर 2, मैकियावेली के प्रिंस को निम्नलिखित में से किसने महान और एक वास्तविक राजनीतिक प्रतिभाशाली व्यक्ति की सच्ची धारणा की संज्ञा दी थी जिसका सर्वोच्च एवं महान उद्देश्य होता है? दोस्तों ऑप्शन देखो आप पहले। बेंथम उपयोगितावाद की बात करता था। मैकियावेली क्या बात करते थे? मैकियावेली निरंकुश राज्य, ठीक है, निरंकुश राज्य जिसको अपार शक्ति देने की बात की थी मैकियावेली ने। बेंथम क्या बोलते हैं? लिमिटेड स्टेट, क्योंकि उदारवादी है। जेएस मिल सेम उदारवादी है और कार्ल मार्क्स क्रांतिकारी है, तो इनको मैकियावेली से कुछ नहीं लेना है, ये सिर्फ रेवोल्यूशन चाहते थे। हीगल ने दूसरे नंबर पे बात की है मैकियावेली के बाद निरंकुश प्रभुसत्ता की, और वो है भगवान की प्रभुसत्ता या राज्य की प्रभुसत्ता, राज्य के सामने कोई भी विद्रोह नहीं कर सकता है, हेगल ने बोला है। तो मैकियावेली के प्रिंस की प्रशंसा हेगल ने की थी, तो सही आंसर है 3। क्वेश्चन नंबर 4, इसमें आपको क्या करना है, ये लेखक और उनकी पुस्तकें दी है उसको मिलाना है और बहुत सिंपल है। मैंने आपको एक लेक्चर अपलोड किया है समुदायवाद। मैं हर वीडियो में आपको बोल रहा हूँ कि समुदायवाद को आप अच्छे से समझ लो, क्योंकि समुदायवाद से क्वेश्चन पड़ता ही पड़ता है, ठीक है। जो सबसे पहले समुदायवादी थिंकर है माइकल सैंडल। माइकल सैंडल ने लिखी है सबसे पहले माइकल सैंडल है। माइकल सैंडल ने लिखी है the foundation of modern political thought, the foundation of modern political thought. उसके बाद है चार्ल्स टेलर।
चार्ल्स टेलर। चार्ल्स टेलर ने लिखी है philosophy and human sciences, philosophy and human sciences. Gianni Sartori जुड़े हैं डेमोक्रेटिक थ्योरी के साथ, ठीक है, जियोनी सार्टोरी जुड़े हैं डेमोक्रेटिक थ्योरी के साथ। और सॉरी, यहाँ पे बी का करेक्ट आंसर 3 होगा, बी का करेक्ट आंसर यहाँ पे 3 होगा। एक बार क्विक इसको मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, थोड़ा मैं इसको गलत कर गया हूँ। सबसे पहले देखो माइकल सैंडल ने लिखी है liberalism and limit of justice, Michael Sandel की है। उसके बाद चार्ल्स टेलर की है philosophy and human sciences, philosophy and human sciences. और सार्टोरी तो आपको पता ही है, ये डेमोक्रेटिक थ्योरी के साथ जुड़े हैं। और किंटिन ने लिखी है, स्किनर ने लिखी है the foundation of modern political thought. तो इसका करेक्ट आंसर है A, A is the correct answer. Question number 4, निम्नलिखित में से कौन मार्क्सवाद को राजनीतिक सिद्धांत के बजाय एक विचारधारा मानता है? कि मार्क्सवाद कोई राजनीतिक सिद्धांत, political थ्योरी नहीं है, ये एक सिर्फ एक आइडियोलॉजी है। तो ये कौन बोलते हैं? जर्मिनो दांते। इन्होंने बुक लिखी है बियॉन्ड आइडियोलॉजी, बियॉन्ड आइडियोलॉजी, जिसमें इन्होंने क्या बोला है कि मार्क्सवाद कोई सिद्धांत नहीं है, ये एक विचारधारा है। क्वेश्चन नंबर 5, इसायाह बर्लिन की निम्नलिखित कृतियों को उनके प्रकाशन के कालक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही आंसर इसका आपने निकालना है। तो कार्ल जो बर्लिन थे, इन्होंने सबसे पहले लिखी है कार्ल मार्क्स के ऊपर, Karl Marx his life and environment, Karl Marx his life and environment इन्होंने लिखी है। तो सबसे पहले डी आएगा, डी यहाँ पे है, तो इसका करेक्ट आंसर तो आपने एक से ही निकाल दिया है अगर आपको पता है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने लिखी है four essays on liberty, four essays on liberty इन्होंने लिखी है 1969 में, Karl Marx and his life के 1939 में लिखी है इन्होंने ये वाली, ठीक है, Karl Marx and his life 1939 में लिखी है और ये 1959 के अंदर फोर एसे ऑन लिबर्टी। उसके बाद थर्ड इनकी बुक है Vico and Herder two studies in the history of ideas 1976 में आई है इनकी, 1976 में। और सबसे लास्ट में आई है concept and categories philosophical essays 1978 के अंदर प्रकाशित हुई है। क्वेश्चन नंबर 6, निम्नलिखित में से किसने समाज की पारस्परिक लाभ के लिए एक सहयोगात्मक चेष्टा वेंचर की संकल्पना की? सहयोग की बात किसने की समाज के लिए, वो आपको बताना है यहाँ पे। ये है रोल्स। रोल्स ने एक सिद्धांत दिया है ignorance of veils of ignorance, अज्ञानता का पर्दा, जिसमें इन्होंने सामाजिक समझौते की बात की है। उसमें क्या है, पारस्परिक लाभ के लिए एक सहयोगात्मक वेंचर की इन्होंने बात की है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7, इसमें रूसो के अनुसार एक चिंतनशील व्यक्ति दुराचारी पशु है। दोस्तों मैं बहुत ही कंफ्यूज हुआ था इस क्वेश्चन के अंदर, तो ये तो बिल्कुल सही बात है। जो एक चिंतनशील व्यक्ति होता है ना, जो मतलब साइंटिफिक है और बहुत ही ज़्यादा सोचता है, वो क्या है, दुराचारी पशु बन जाता है। science ने, इन्होंने एक ऐसे लिखा था 1950 के अंदर, क्या विज्ञान और तकनीक ने जो मानव नेचर है उसको ख़राब किया है कि सुधारा है, ठीक है। उसके अंदर इन्होंने ये बातें लिखी है। मैंने इनकी बुक पढ़ी, उसके बाद ही मुझे इसका सही आंसर मिल पाया, नहीं तो मैं कंफ्यूज ही था इसमें। समान भावनाएं जीवन को मूल्य देती है। दोस्तों ये बिल्कुल इसकी एक्सप्लेनेशन यहाँ पे कर रहा है, और ये कैसे कर रहा है इसको समझो पहले। रूसो क्या बोलते हैं कि चिंतनशील व्यक्ति क्या है, दुराचारी पशु है, और दुराचारी पशु को कैसे बनने से रोका जा सकता है, समान भावनाओं के द्वारा। जहाँ पे समान भावनाएं होती है ना, वो होती है आपकी, जो इन्होंने बोला था बैक टू नेचर। जो प्राकृतिक अवस्था थी उसमें समान भावनाएं होती थी, उसके अंदर ना तो कोई संपत्ति होती थी, ना तेरा मेरे की कोई भावना होती थी, तो वहाँ पे समान मूल्य होता था सबका जीवन जीना और सबको सुख शांति से रहने देना, तो वहाँ पे जीवन को मूल्य देती थी। लेकिन जैसे ही व्यक्ति के अंदर विचार, आइडिया, चिंतन, रैशनैलिटी का डेवलपमेंट होता है, वैसे ही मनुष्य क्या बन जाता है, दुराचारी पशु। पहले गोल्डन एज यहाँ पे बोलते हैं, इसलिए ए और आर दोनों सही और आर एक की सही व्याख्या है। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है दोस्तों ये। क्वेश्चन नंबर 8, निम्नलिखित में से किसने इस विचार को अस्वीकार किया कि जाति की स्थिति दैवीय प्रतिफल या दंड का परिणाम थी? तो ये एम.के. गांधी ने जो हरिजन पत्रिका लिखनी शुरू की थी उसके अंदर इन्होंने ये बात की थी। निम्नलिखित में से किसने कहा था सिद्धांतों के बिना शोध का शिक्षण तुच्छ साबित हो सकता है और आंकड़ों के समर्थन के बिना सिद्धांत निरर्थक साबित हो सकते हैं? ये डेविड ईस्टन ने बात की थी 1950 के अंदर, जब इन्होंने व्यवहारवाद की नींव रखी थी, ठीक है, Behaviouralism की नींव इन्होंने जब रखी थी। अभिकथन ए, ठीक है। फुकुयामा के अनुसार उदार लोकतंत्र मानव जाति के वैचारिक विकास के अंतिम बिंदु की रचना कर सकता है। दोस्तों लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर में फुकुयामा की एंड ऑफ हिस्ट्री के बारे में क्वेश्चन आया था, बिल्कुल उदार लोकतंत्र के बारे में आया था, यहाँ पे भी सेम आ गया है। सरकार के पूर्व रूप गंभीर त्रुटियों और अतार्किकताओं से चित्रित किए जाते थे, जिन्होंने उनके अंतिम रूप से पतन का मार्ग प्रदर्शन किया, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही बात है, ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11, राजनीतिक अभिजन वर्ग में निम्नलिखित में कौन होते हैं? एलिट थ्योरी हर लेक्चर में, ठीक है।
एलिट थ्योरी में कौन होते हैं? एक तो अल्पतंत्र होते हैं और कुलीन तंत्र होते हैं, ठीक है। अल्पतंत्र मतलब जो संख्या में कम होते हैं, जैसे कि आज अल्पतंत्र कौन है सेंट्रल गवर्नमेंट में, जैसे राजनाथ है, मोदी है, ठीक है, तो वो अल्पतंत्र होता है। Oligarchy and aristocracy is the right answer. Question number 12, तुलनात्मक राजनीति के विकास के प्रारंभिक चरणों में निम्नलिखित में से कौन संबंधित है? तो ये आर्थर बेंटली है। आर्थर बेंटली तुलनात्मक राजनीति के विकास में मतलब प्रारंभिक उसके चिंतक रहे। उसके बाद लॉसवेल, हैरोल्ड लॉसवेल और लास्की ने भी इसके अंदर बहुत ज़्यादा अपना योगदान दिया है। और आपको पता होगा कि आर्थर बेंटले राजनीति में संस्थाओं के गठन के बजाय राजनीतिक प्रक्रियाओं के अध्ययन पर सबसे ज़्यादा बल देते थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13, तुलनात्मक राजनीति की कौन सी शाखा औपचारिक एवं अनौपचारिक तंत्रों की जांच का प्रयास करती है जिसके द्वारा अभिवृत्तियां, एटीट्यूड्स मन में बिठाया जाता है? मतलब ये कौन डिसाइड करता है कि जो हमारी एटीट्यूड होता है ना पार्टी के प्रति वैसा हो जाए, ये कौन करता है? राजनीतिक समाजीकरण। बच्चों का या व्यक्तियों का समाजीकरण ऐसा किया जाएगा कि बड़ा होके वो क्या करेगा, जिसके प्रति उनका एटीट्यूड किया गया। फॉर एग्जांपल अगर उसका कांग्रेस की ओर उसका समाजीकरण किया गया तो बाद में क्या है, कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन करेगा, अगर बीजेपी तो बीजेपी पार्टी को ज्वाइन करेगा। तो ये क्या है, एटीट्यूड को मन में बिठा देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में से किसने तर्क दिया था कि राजनीतिक विकास प्रशासनिक और विधिक विकास है? राजनीतिक विकास क्या है? प्रशासनिक और विधिक विकास है। नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर चुनिए। तो दोस्तों ये जो बात की थी, ये बात की थी ए और डी ने, आर आर रोस्टोव। दोस्तों रोस्टोव की इकोनॉमिकल डेवलपमेंट या संरचनागत विकास की एक धारणा है रोस्टोव की, जिसे एरोप्लेन थ्योरी बोला जाता है, ठीक है। विकास का एरोप्लेन मेथड भी इसको बोला जाता है, आर आर रोस्टोव। तो इसको आपने याद रखना है। और सबसे लास्ट में मैक्स वेबर, मैक्स वेबर और आर आर रोस्टोव ने बोला था कि राजनीतिक विकास प्रशासनिक और विधिक विकास है। क्वेश्चन नंबर 15, निम्नलिखित में से कौन संसदीय सरकार में प्रथम प्रधानमंत्री बने? दोस्तों रॉबर्ट वॉलपॉल पहले प्रधानमंत्री इंग्लैंड के अंदर 1700 समथिंग में बने, एग्जैक्ट डेट मुझे याद नहीं है, लेकिन 1700 कुछ में बने हैं रॉबर्ट वॉलपॉल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित में से कौन संस्थानिक उपागम इंस्टीट्यूशनल अप्रोच से संबंधित है? इंस्टीट्यूशनल अप्रोच, तो दोस्तों इससे जुड़े हैं हरमन फाइनर और कार्ल फ्रेडरिक। हरमन फाइनर और कार्ल फ्रेडरिक। इंस्टीट्यूशनल अप्रोच आपने याद रख लेना है, संस्थानिक उपागम। क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित क्रांतियों को उनके उद्घटित होने के क्रम में व्यवस्थित करना है। बहुत सिंपल है और कई बार पूछा गया ये क्वेश्चन। चीन की क्रांति आपको पता है 1949 के अंदर हुई है। क्यूबा की क्रांति 1959 के अंदर हुई है, ये 49 और ये 59 के अंदर हुई है। बोल्शेविक क्रांति 1917 के अंदर हुई है और प्यूरिटन क्रांति या शुद्धाचारी क्रांति हुई है 1642 के अंदर, 1642 के अंदर, और ये 1660 तक चली थी। इसको खूनी क्रांति भी बोला जाता है क्योंकि इसमें क्या किया था लोगों ने, जो प्यूरिटन क्रांति में क्या हुआ था, जो शासक था उसका सिर काट दिया था और वहाँ पे लोकतंत्र की स्थापना कर दी थी ब्रिटेन के अंदर। तो ये है प्यूरिटन क्रांति। तो 17 का करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा C, DCAB। Question number 18, निम्नलिखित निवेश कार्यों इनपुट फंक्शन को आपने सही तरीके से बताना है। और ये दोस्तों कितनी बार आ गया है, आप खुद आइडिया लगा सकते हो कितना इंपॉर्टेंट है। आमंड और वर्बा की स्ट्रक्चरल फंक्शनल थ्योरी, जिसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाई है। तो दोस्तों मैंने हर इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाई है, तो आप सारी वीडियो देखें। सबसे पहले क्या इन्होंने बात की, राजनीतिक समाजीकरण और भर्ती। सबसे पहले क्या करते हैं सिस्टम में, राजनीतिक समाजीकरण किया जाता है लोगों का और भर्ती की जाती है, ठीक है। उसके बाद अगला कदम रहता है हित अभिव्यक्तिकरण। लोगों के हितों को अभिव्यक्त किया जाता है कि लोगों की डिमांड क्या है, ठीक है, हित अभिव्यक्तिकरण। उसके बाद हितों को एग्रीगेट या उनका समुच्चयन किया जाता है और लास्ट में राजनीतिक संप्रेषण। तो इसका करेक्ट आंसर होगा 2 4 3 1, 2 4 3 1। तो इसका करेक्ट आंसर है सी। कुलीन तंत्र की लोह विधि, आयरन लॉ ऑफ ओलिगार्की कानून ने स्थापित किया है कि राजनीतिक दलों सहित सभी लोकतांत्रिक संगठनों में कुछ नेताओं या लघु विशिष्ट समूह द्वारा अंतिम रूप से नीति निर्धारण किया जाता है। बिल्कुल सही, यही तो आयरन लॉ ऑफ ओलिगार्की है, जिसमें कुछ ओलिगार्की, ओलिगार्की का मतलब जिसमें कुछ लोग होते हैं, ठीक है, कुलीन होते हैं, जिसके अंदर कुछ लोग होते हैं, वही पूरे के पूरे डिसीजन लेता है। तो ये बिल्कुल सही यहाँ पे अभिकथन है। और अब देख लेते हैं तर्क। तर्क के अंदर ये क्या बात करता है, नीति निर्धारण एक अत्यंत जटिल प्रक्रिया है। नीति निर्धारण क्या है, जटिल प्रक्रिया है, जिसमें आवश्यक रूप से कुछ लोग सम्मिलित होते हैं जो अनेक लोगों की ओर से कार्य करते हैं। तो जो कुछ लोग होते हैं ना, कुछ लोग की बात की जा रही है यहाँ पे अल्पतंत्र की। जो यहाँ पे क्या है कि कुछ विशिष्ट समूह होता है, विशिष्ट समूह ही होते हैं कि जो आवश्यक रूप से कुछ लोग जो कि अनेक लोगों की ओर से काम करते हैं। तो ये बिल्कुल सही इसकी बात कर रहा है, इसीलिए आयरन लॉ ऑफ ओलिगार्की निकला है, क्योंकि सारे लोग नीति निर्धारण में हिस्सा नहीं ले सकते। अगर सारे लेने लगेंगे तो बहुत ज़्यादा डिले हो जाएगा और हो सकता है वहाँ पे शोर शराबा इतना ज़्यादा हो कि वो डिसीजन निकल ही ना पाए।
क्वेश्चन नंबर 20, सेना का गैर पश्चिमी लोकतांत्रिक देशों में दबदबा होता है। दोस्तों ये I think civic culture Almond के political कल्चर के अंदर ये दिया गया है। उन्होंने क्या बोला था कि जो गैर पश्चिमी देश है ना, वहाँ पे शासन व्यवस्था चलाने के लिए क्या है, सेना का सहारा लिया जाता है। फॉर एग्जांपल अमेरिका में देखो कितनी बार सैनिक शासन लगा है। आप वो देख लो, क्या बोलते हैं, बांग्लादेश के अंदर देख लो, वहाँ पे भी सेना की जो है सैन्य शासन लगा है, क्योंकि वहाँ पे क्या है, वो फेल कर गया था उनका सिस्टम। तो यहाँ पे सेना का गैर पश्चिमी लोकतांत्रिक देशों में दबदबा होता है, तो बिल्कुल सही बात ये यहाँ पे बोल रहे हैं। उसके बाद है सामाजिक विखंडन और वितरण राजनीतिक अस्थायित्व में अत्यधिक रूप से योगदान करते, तो बिल्कुल सही बात है। जो सामाजिक विखंडन होता है ना, समाज बिल्कुल टूटा हुआ होता है अंदर से, उसमें कई आधार पे लोग बांटे होते हैं, धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे, तो उससे क्या होता है, राजनीति में अस्थायित्व होता है, ठीक है। कुछ लोग क्या सोचेंगे, चलो भाई हम एसटी से तो एसटी के बंदे को वोट देंगे, ठीक है, और उधर से सोचेंगे हम एससी के बंदे एससी को वोट देंगे, मुस्लिम मुस्लिम को वोट देंगे, तो उससे क्या होएगा कि वोट बट जाएंगे और कोई भी एक सिंगल पार्टी वहाँ पे सत्ता में नहीं आएगी। लेकिन यहाँ पे क्या है, गैर पश्चिमी लोकतांत्रिक देशों की बात हो रही है, नीचे सामाजिक और राष्ट्र की बात हो रही है, ठीक है, एक राष्ट्र की बात, यहाँ पे गैर पश्चिमी राष्ट्रों की बात हो रही है, लेकिन इसमें गैर पश्चिमी राष्ट्र जैसी कोई बात नहीं है तर्क के अंदर। तो इसका मतलब है ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर 21, भारत में निम्नलिखित राजनीतिक दलों के निर्माण के सही काल क्रमिक क्रम को पहचानना है कि कौन सा दल कब आया है। दोस्तों इसके ऊपर मैं अगली वीडियो बनाने जा रहा हूँ, मैं अभी तैयारी कर रहा हूँ कि जितने भी हमारे इम्पोर्टेंट पार्टीज़ हैं या ऑर्गेनाइजेशन वो कब बनी है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। इसका करेक्ट आंसर है 21 का डी। 21 का करेक्ट आंसर है डी। सबसे पहले जस्टिस पार्टी बनती है, जस्टिस पार्टी आपको पता है बाद में डीएमके पार्टी बन जाती है और डीएमके से एआईडीएमके बनती है। इसका सही कालक्रम मैं आपको अगली वीडियो में बता दूंगा। उसके बाद शिरोमणि अकाली दल बनती है, उसके बाद हिंदू महासभा और नेशनल कॉन्फ्रेंस 1938 के अंदर, ये सारा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22, राज्यपाल की पात्रता शर्त, इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है? और ये बहुत हाई लेवल का क्वेश्चन है। मैं तो खुद भी हैरान रह गया था कि मैंने बहुत डीपली पढ़ा था राज्यपाल, फिर भी मेरा रॉन्ग हो गया था ये, ठीक है। राज्यपाल की पात्रता की शर्तें 158 के अंदर बिल्कुल सही बात है, दी गई है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की बर्खास्तगी आर्टिकल 156(2)।
राज्यपाल द्वारा विधान परिषद के सदस्यों का मनोनयन बिल्कुल 171(5) के द्वारा होता है। राज्यपाल का वित्त विधेयक की अनुशंसा पर अधिकार 207 के अंतर्गत ही होता है, तो इसमें रोंग था राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की बर्खास्तगी अनुच्छेद 156(2) में नहीं है। हालांकि मैंने ये पढ़ा था कि आर्टिकल 156(2) के अंदर क्या है, राज्यपाल अपना त्याग पत्र देता है, बर्खास्तगी का मुझे नहीं पता था। तो आर्टिकल 156(2) के अंदर क्या है, राज्यपाल अपनी मर्जी से त्याग पत्र देता है, ना कि उसको राष्ट्रपति बर्खास्त करता है। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे है 2। क्वेश्चन नंबर 23, संशोधन के किसी प्रस्ताव को प्रारंभ करने का एकमात्र तरीका संघीय संसद के किसी सदन में विधेयक को प्रस्तुत करना है। ठीक है, संशोधन को या तो आप राज्यसभा में या लोकसभा दोनों में भी प्रस्तुत कर सकते हो, तो ये एकदम करेक्ट है। यदि किसी विधेयक को पारित करने के बारे में संसद के दोनों सदनों के बीच असहमति हो तो दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन से इस गतिरोध का समाधान निकाला जा सकता है। दोस्तों यहाँ पे एक बात क्लियर कर दूं, अगर संशोधन, ठीक है, अगर यदि किसी विधेयक को पारित करने में संसद के दोनों सदनों के बीच क्या है, असहमति हो जाती है, तो संयुक्त अधिवेशन बिल्कुल बुलाया जाता है। क्या है, सदनों में अगर संयुक्त अधिवेशन में इसका गतिरोध को समाप्त करने की कोशिश की जाती है, तो इसका करेक्ट आंसर है सी, 1 और 2 दोनों सही है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको नोट करने लायक एक बात है, ये असर्शन और रीजन का क्वेश्चन नहीं है, ये सिर्फ कथन है, दोनों कथन है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे ये दोनों सही है। अगर यहाँ पे संशोधन के किसी प्रस्ताव, संशोधन के लिए संयुक्त अधिवेशन का कोई भी प्रस्ताव नहीं है। अगर संशोधन से रिलेटेड कोई डिस्प्यूट खड़ा होता है तो उसके लिए संयुक्त अधिवेशन का कोई प्रावधान नहीं है, लेकिन विधेयक को लेके है, तभी इसका आंसर 3 है। क्वेश्चन नंबर 24, और ये जो आपके अमेंडमेंट हुए है उससे रिलेटेड है, और सबसे पहले देख लेते हैं सबसे इम्पोर्टेंट आर्टिकल जो अमेंडमेंट 99th amendment हुआ था, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था, असंवैधानिक घोषित कर दिया गया था, मोदी सरकार ने ये निर्णय लाया था, वो था न्यायिक नियुक्ति में पारदर्शिता से रिलेटेड लाया था इन्होंने, वो था एनजैक। एनजैक इन्होंने स्थापित करने की कोशिश की थी, ठीक है। उसके बाद है 97वां संवैधानिक संशोधन, 97वां संवैधानिक संशोधन है कोऑपरेटिव सोसाइटी के निर्माण और कार्यप्रणाली से रिलेटेड। दोस्तों जो इस 97वें संशोधन के द्वारा क्या किया गया है, कोऑपरेटिव सोसाइटी को फंडामेंटल राइट के अंदर आर्टिकल 19 के अंदर डाला गया है। आर्टिकल 19 के अंदर कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाने का हमारा अधिकार है और ये 97 संवैधानिक संशोधन के अधिकार अमेंडमेंट से डाला गया है। 61वां संवैधानिक संशोधन सबको पता है 1989 के अंदर हुआ है। इसमें मतदाता की आयु 21 से 18 वर्ष कर दी गई थी राजीव गांधी के टाइम में। 36वां संवैधानिक संशोधन अधिनियम सिक्किम की एक पूर्ण रूप के राज्य में घोषणा की गई थी। तो 24 का यहाँ पे करेक्ट आंसर है डी, 2 3 4 1। क्वेश्चन नंबर 25, इसमें भी सूची 1 को सूची 2 से मिलाना है और इन्होंने कौन सी थ्योरी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में दी है वो आपको बतानी है। ठीक है, तो ये भी बहुत बार पूछा गया है घुमा फिरा के, हालांकि इस टाइप का नहीं पूछा गया लेकिन एक एक थिंकर का तो ये पूछा ही गया है। ठीक है, तो देखते इसको। सबसे पहले है ग्रैनविल ऑस्टिन, आप लोगों को पता ही है, इन्होंने कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात की है। इंडिया को इन्होंने क्या बोला है, सहयोगात्मक संघवाद, सहयोगात्मक संघवाद। उसके बाद केसी वियरे ने क्या बोला है कि भारतीय जो संविधान है वो है अर्धसंघीय, सेमी फेडरल बोला है। और उसके बाद एप्लवी ने बोला है केंद्रीकरण की मजबूत प्रवृत्ति के साथ फेडरेशन। इन्होंने बोला है कि ज़्यादा तो केसी वीरे ने क्या बोला है, सॉरी एप्लवी ने क्या बोला है कि केंद्रीकरण की मजबूत प्रवृत्ति के साथ क्या है, ये एक फेडरेशन है। आइवर जेनिंग्स का अत्यंत संघीय, आइवर जेनिंग्स बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा संघीय है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो 25 का करेक्ट आंसर यहाँ पे है सी। क्वेश्चन नंबर 26, इसमें भी सूची 1 को सूची 2 से मिलाना है और इस टाइप के क्वेश्चन थोड़े कंफ्यूजिंग रहते हैं लेकिन इंटरेस्टिंग भी है अगर आपने आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है। सबसे पहले है भारत सरकार अधिनियम 1858। आपको पता है भारत के राज्य सचिव का पूर्ण शाही नियंत्रण, ब्रिटेन ने पूरा का पूरा उसके ऊपर नियंत्रण कर लिया था और ब्रिटेन जो आपका है ताज का शासन इंडिया के ऊपर लागू हो गया था। ठीक है, देखते हैं अगला, भारत परिषद अधिनियम 1861, इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 में क्या है, पहली बार गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद में गैर सरकारी सदस्यों को शामिल किया गया था। भारतीय परिषद 1909 में आपको अच्छे तरीके से याद रखना पड़ेगा, मुस्लिम समुदाय को इसमें क्या दिया गया था, अलग प्रतिनिधित्व अलग प्रतिनिधित्व मतलब अलग इलेक्ट्रोल की बात की गई थी और यहाँ यहीं से फूट डालो और शासन करो की नीति भी इनकी शुरू मानी जाती है। भारत सरकार अधिनियम 1919 मार्ले मिंटो वाला है और ये पहली बार क्या है, द्विसदनीय विधानमंडल को अपनाया गया था और डायआर्की भी शुरू की गई थी सेंटर के अंदर। तो 26 का करेक्ट आंसर यहाँ पे है ए। क्वेश्चन नंबर 27, बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही नहीं दिया यहाँ पे, सही है जो वो आपको बताना है। दोस्तों आपको अच्छे तरीके से पता होगा कि बंदी प्रत्यक्षीकरण क्या है, जब किसी को बिना वजह या फिर बिना किसी एविडेंस के, बिना किसी जुर्म के रखा जाता है जेल के अंदर। तो इसका सही कथन है, यह ना केवल निजी व्यक्तियों बल्कि कार्यपालिका के स्वेच्छाचारी कार्यों के खिलाफ जनता की सुरक्षा के लिए एक शक्तिशाली उपाय है। क्वेश्चन नंबर 28, प्रथम तीन आम चुनावों के परिणामों से एक दलीय वर्चस्व मॉडल उत्पन्न हुआ जो एक दलीय प्रणाली से भिन्न था। बिल्कुल सही बात। एक दलीय प्रणाली क्या होती है, जहां पे सिर्फ एक ही पार्टी चुनाव लड़ती है, तो उससे तो बिल्कुल भिन्न था क्योंकि भारत में तो मल्टी पार्टी सिस्टम था, लेकिन क्या है कि एक दलीय वर्चस्व तो था, ठीक है। उसके बाद देखते हैं 1967 तक कांग्रेस का केंद्र और भारत के अधिकतर राज्यों में सरकारी शक्ति पर एकनिष्ठ नियंत्रण, एक्सक्लूसिव कंट्रोल रहा था। तो ये बिल्कुल सही बात कर रहा है और यही वर्चस्व की बात कर रहा है कि 1967 तक कांग्रेस का रहा था, तो ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है। भारत की लोकसभा के निम्नलिखित अध्यक्षों को उनके कालक्रम में आपने करना है और मैंने आपको बताया था कि इसकी ट्रिक भी मैं आपको बताने वाला हूँ और अभी तक मैं नहीं बना पाया हूँ, लेकिन कोशिश कर रहा हूँ इसको जल्दी से जल्दी बनाने की। तो 29 में का जो करेक्ट आंसर है वो है, सबसे पहले बने थे नीलम संजीवा रेड्डी, उसके बाद गुरदयाल सिंह ढिल्लों, उसके बाद बने बलीराम भगत और जाखड़ जी बने सबसे लास्ट में। गणेश दो बार आया नीलम गुरु की बलि लेने बलराम के जाखड़ में। इस टाइप की मैंने बनाई है, बहुत इंटरेस्टिंग है, आप याद करोगे। तो इसका करेक्ट आंसर है 3। निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किसकी पीठें हैं? ठीक है, उच्च न्यायालयों में से किसकी पीठें हैं? ठीक है, पीठ या पीठें हैं, तो पीठें होती है जिसमें अलग अलग वो न्यायाधीश बनते हैं। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है 30 का वो है इलाहाबाद पीठ, मुंबई पीठ और जबलपुर पीठ। ये क्या है, उच्च न्यायालयों की पीठें हैं।
क्वेश्चन नंबर 31, पीटर सेल्फ के अनुसार लोक प्रशासन के अध्ययन को निम्न में से किसकी शाखा के रूप में विकसित किया गया है? तो ये है पीटर सेल्फ के अनुसार लोक प्रशासन के अध्ययन को, ठीक है, लोक प्रशासन के अध्ययन को किया गया है राजनीति विज्ञान या लोक विधि के रूप में विकसित। क्वेश्चन नंबर 32, संगठन के पारंपरिक या मैकेनिस्टिक, यांत्रिक, यांत्रिक का मतलब है क्लासिकल थ्योरी की बात की जा रही है यहाँ पे, यांत्रिक सिद्धांत के मूलभूत विचारों का निम्नलिखित में से कौन सा एक भाग नहीं है? क्लासिकल थ्योरी के बारे में जो कि टेलर और फ्योल ने दी है, उससे रिलेटेड कौन सा नहीं है वो आपको बताना है। यह मानव संबंध के बारे में एक प्रशासनिक दृष्टिकोण अपनाता है, बिल्कुल। मानव संबंधों को कौन डिसाइड करेगा? प्रशासन, ठीक है, मैनेजर। यह आर्थिक प्रोत्साहन इंस्टेंस जो ये आर्थिक प्रोत्साहनों इंसेंटिव्स को एकमात्र प्रेरक मानता है कि अगर मजदूरों को इंसेंटिव दिया जाएगा तो उत्पादन बढ़ेगा। ये आप पब्लिक एड की मेरी वीडियोस में देख सकते हो, वहाँ इजीली आपको समझ आएगा। यह संगठनात्मक व्यवहार की बारीकियों की उपेक्षा करता है, बिल्कुल संगठनात्मक व्यवहार की उपेक्षा करता है, इसीलिए मानव संबंध सिद्धांत एल्टन मेयो ने दिया है। यह अनौपचारिक संबंधों को अधिक महत्व देता है, बिल्कुल गलत बात, अनौपचारिक संबंधों को तो मानता ही नहीं है, उसी वजह से तो एल्टन मेयो ने अपनी थ्योरी दी थी। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। OECD ने आर्थिक सहायता की प्राप्ति के लिए शर्तों को निर्धारित करते हुए शासन गवर्नेंस के किन भागों की पहचान नहीं की थी? OECD, तो इसने OECD ने क्या की थी कि इसने कड़ा अंकेक्षण की कोई यहाँ पे इन्होंने पहचान नहीं की थी, लेकिन इन्होंने बोला था अगर शासन को अच्छा बनाना है तो भागीदारी बहुत ज़रूरी है, मानव अधिकार की रक्षा जरूरी है और लोकतंत्रीकरण करना बहुत ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर 34, साइबरनेटिक्स का तात्पर्य है। दोस्तों मेरा रिसर्च का टॉपिक भी है साइबरनेटिक्स, तो इसी के ऊपर मैं रिसर्च कर रहा हूँ। इसका मतलब होता है नियंत्रण और संप्रेषण का विज्ञान, नियंत्रण, ठीक है, कि कौन किसके ऊपर नियंत्रण करता है और कैसे कम्युनिकेशन करता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है 4। क्वेश्चन नंबर 35, निम्नलिखित में से किस विचारक ने संगठनात्मक लक्ष्यों की प्राप्ति एक मूलभूत आवश्यकता के रूप में प्रभावोत्पादक संप्रेषण की हिमायत की? दोस्तों हिंदी में थोड़ा बहुत ही टफ वर्ड यूज कर जाते हैं जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। एक बार फिर पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस विचारक ने संगठनात्मक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक मूलभूत पूर्व आवश्यकता के रूप में प्रभावोत्पादक संप्रेषण की हिमायत की? प्रभावोत्पादक मतलब जो प्रभाव डालने वाली कम्युनिकेशन है। तो ये चेस्टर बर्नार्ड आपको पता होगा। चेस्टर बर्नार्ड ने ये बात की है, इन्होंने जोन ऑफ इंडिफरेंस में जो इसकी बात की है, ठीक है, और संप्रेषण सिद्धांत से ये जुड़े हैं। उसके बाद हर्बर्ट साइमन ने भी डिसीजन मेकिंग के अंदर संप्रेषण सिद्धांत की बात की है। क्वेश्चन नंबर 36, लोक और निजी प्रशासन के बीच भेद के बारे में एक अतिवादी दृष्टिकोण अपनाते हुए ये किसने कहा था कि संगठन लोक और निजी विशेषताओं को साझा करते हैं। अब यहाँ पे क्या अतिवादी दृष्टिकोण कौन अपनाते हैं, ठीक है, लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के बारे में, तो ये अपनाते हैं बेरी बोजमैन, ये बेरी बोजमैन ने अपनाया है। क्वेश्चन नंबर 37, कुछ विभाग ना केवल विशुद्ध प्रशासनिक कार्य से संबंधित होते हैं लेकिन विधानमंडल द्वारा उन्हें नियम एवं विनियम बनाने में के कुछ अधिकार भी प्रदान किए जाते हैं। बिल्कुल, कुछ एक प्रशासनिक, कुछ एक विभाग क्या करते हैं, प्रशासनिक कार्य भी करते हैं और नियम और विनियम भी बनाते हैं, जिन्हें ऑक्सिलरी एजेंसी बोला जाता है। रीजन में क्या बोल रहा है, जॉन एम पिफनर कुछ परिस्थितियों के अंतर्गत विभाग के एकल मुखिया को वरीयता देते हैं। तो यहाँ पे जॉन एम पिफनर की बात की जा रही है, ऊपर कुछ विभाग के विशुद्ध प्रशासनिक कार्यों के बारे में बात की जा रही है। हालांकि दोनों सही है लेकिन ये इसकी सही व्याख्या नहीं कर पा रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर है B. Question number 38, Duncan Black, Anthony Downs, ये एंथनी डाउन्स I think हो गए, Duncan Black, Anthony Downs, James Buchanan और केनेथ एरो के बीच क्या समान है? मतलब ये थिंकर एक ही श्रेणी के हैं, आपको अगर एक का भी पता है तो आप सभी का यहाँ पे आंसर दे सकते हो, ठीक है। बहुत सिंपल सिंपल है, मैंने ये अपनी वीडियो में भी प्रीवियस वीडियो में भी बताया है। तो Duncan Black, Anthony Downs, James Buchanan और केनेथ एरो है लोक प्रशासन के लोक चयन सिद्धांत के सिद्धांतकार, ठीक है, लोक चयन। क्वेश्चन नंबर 39, सूची एक को सूची दो से मिलाना है और ये लैंडमार्क पुस्तकें हैं और उनके लेखक हैं जिसने कि आगे बढ़ाया है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को, एक डिसिप्लिन बनाने में बहुत ज़्यादा मदद की है। तो इसका देख लेते हैं। सबसे पहला है an introduction to administrative law, an introduction to administrative law लिखी है जेम्स हार्ट ने, जेम्स हार्ट ने। जस्टिस and एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ से है, ये है W.A. Robson. और उसके बाद है कंपैरेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ की बात की है फ्रैंक जे गुडनाउ ने। Introduction to the study of the law of constitution की बात की है A.V. Dicey ने, और इंग्लैंड के थे और इंग्लैंड में कानून का शासन स्थापित करने का इन्हें ही श्रेय दिया जाता है। तो इसका सही आंसर है 3।
Question number 40, committees, commission, reports का निम्नलिखित में से कौन सा सही कालक्रमिक क्रम है कि कौन सी कमेटी कब बनी और कब आई है। ठीक है, सबसे पहले, और ये मैं यहाँ पे आपको बता दूं, ये सारी की सारी ब्रिटेन से रिलेटेड कमेटियां हैं, ब्रिटेन के अंदर जो आई है। ठीक है, तो सबसे पहली है ना, आप यहाँ पे मैं इसका सही आंसर आपको बता देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। बी इसका करेक्ट आंसर है। और इसमें एचिसन कमेटी बनी है, एचिसन कमेटी 1886 के अंदर। गोल्डस्टोन कमेटी बनी है 1895 के अंदर। ब्राउनलो कमेटी तो आपको पता ही है, ब्राउनलो कमेटी 1937 के अंदर बनी है। और सबसे बाद में है मास्टरमैन कमेटी 1948 में बनी है। तो इसका करेक्ट आंसर बी है। क्वेश्चन नंबर 41, निम्नलिखित में से किसने घोषणा की थी कि राज्य वैश्वीकरण की उच्च शक्ति के समक्ष पीछे हट रहा है? मतलब राज्य वैश्वीकरण की उच्च शक्ति के समक्ष पीछे हट रहा है। और इन्होंने इसमें यह भी बोला था कि राज्य की प्रभुसत्ता खतरे में है, वेस्टफेलियन सिस्टम कहीं ना कहीं कमजोर पड़ा है, क्योंकि वैश्वीकरण ने क्या है, राज्य की प्रभुसत्ता में अपना हस्तक्षेप कर दिया है, इसलिए राज्य क्या है, वैश्वीकरण के सामने पीछे हट रहा है। तो ये बात की थी सुजैन स्ट्रेंज ने, सुजैन स्ट्रेंज ने। क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से किसने तर्क दिया था कि यथार्थवाद के हमारी बौद्धिक उपकरण मंजूषा, ठीक है, बौद्धिक उपकरण जिसको टूल बॉक्स में एकल सर्वाधिक उपयोगी उपकरण बने रहने की संभावना है। ठीक है, ये तर्क किसने दिया कि यथार्थवाद के हमारे बौद्धिक टूल में एकल सर्वाधिक उपयोगी उपकरण बने रहने की संभावना है, ये बात की थी स्टीफन वॉल्ट ने, Stephen Walt. Question number 43, निम्नलिखित में से कौन से शक्ति संतुलन प्रणाली के मूलभूत नियम नहीं है जो उन स्टेट एक्टर्स में से प्रत्येक को स्पष्ट है जो संतुलन करने की प्रक्रिया में संलिप्त रहते हैं? Balance of power, balance of power की सबसे पहला मॉडल जो दिया है मॉर्टन कैपलान ने, वो बैलेंस ऑफ पावर का ही मॉडल है और ये 1914 तक चला था मेनली। ठीक है, 1914 तक चला था बैलेंस ऑफ पावर का मॉडल। तो इसमें से देख लेते हैं कि इनमें से संतुलित करने की प्रक्रिया में संलिप्त कौन रहता है? तो ये रहता है अन्य राज्यों को संभाव्य शत्रुओं के रूप में देखा जाता है, अन्य राज्यों को संभावित शत्रु के रूप में देखा जाता है, इसलिए बैलेंस ऑफ पावर उसमें बनाया जाता है। और दोस्तों ये दूसरे आपने पढ़ने होंगे, इसको भी पढ़ लो क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी बन जाएगी, इसलिए मैं जल्दी जल्दी इसको ख़त्म कर रहा हूँ। अब इसमें अध्येता, अध्येता मतलब जिन्होंने स्टडी की है एरियाज़ के ऊपर और उन्होंने जो ये कथन दिए हैं उसके बारे में। और आपको पता है 2016 का जो ये क्वेश्चन पेपर है बहुत ही टफ क्वेश्चन था, ठीक है। तो इसको देखते हैं। मैकलीन एवं मैकमिलन, मैकलीन एवं मैकमिलन ने क्या किया था? शक्ति वह सक्षमता है जो व्यक्तियों से वह कार्य करवाती है जिसको अन्यथा उन्होंने नहीं किया। शक्ति के द्वारा व्यक्तियों से कुछ भी काम कराया जा सकता है, ये बात की थी मैकलीन और मैकमिलन ने, ठीक है। मॉर्गेंथू तो आपको पता ही होगा, आपने बहुत ही डीप इसकी स्टडी की होगी क्योंकि ये classical realist, father of international politics, ठीक है। इन्होंने बात की थी अन्य व्यक्तियों के मस्तिष्कों और कार्यों पर व्यक्ति के नियंत्रण को शक्ति के रूप में परिभाषित इन्होंने किया था, ठीक है। उसके बाद है जॉर्ज श्वार्जेनबर्गर, ठीक है, बर्जर यहाँ पे लिखा है, श्वार्जेनबर्गर है ये, और इन्होंने बात की है अनुपालन न होने के मामले में प्रभावोत्पादक प्रतिबंध पर निर्भर रह कर अन्य देशों पर अपनी इच्छा थोपने की क्षमता को शक्ति के रूप में परिभाषित किया था इन्होंने। सबसे लास्ट में बचे वॉन डाइक। वॉन डाइक, राज्य की शक्ति पूर्ण शक्ति इतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितनी कि अन्य राज्यों की तुलना में उसकी शक्ति की स्थिति गिनी जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ए। क्वेश्चन नंबर 45, संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अनुच्छेद 25 के अनुसार क्या दिया है? दोस्तों आपको संयुक्त राष्ट्र के भी मेन मेन जो इनके आर्टिकल है चार्टर के अंदर वो भी आपको देखने पड़ेंगे। तो आर्टिकल 25 के अंदर क्या दिया है? संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य सुरक्षा परिषद के निर्णयों को अंगीकार करने और उन्हें लागू करने पर सहमत होते हैं। दोस्तों जो संयुक्त राष्ट्र चार्टर है उसके जितने भी इम्पोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन है उसके ऊपर भी मैं वीडियो लाने की कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी। भारतीय कानून में पूर्ण रूपेण या आंशिक रूप से निम्नलिखित में से किसको शामिल नहीं किया गया है? भारतीय कानून में किसको शामिल नहीं किया गया है वो आपने यहाँ पे बताना है। The Tokyo convention act 1975, Tokyo convention act पर्यावरण से रिलेटेड था जिसको कि भारत में लागू किया गया है। उसके बाद है the Rome statute of international criminal court. दोस्तों ये रोम स्टैट्यूट को इंडिया ने इंप्लीमेंट नहीं किया है। उसके बाद the anti apartheid union national convention act को भारत ने लागू किया और जेनेवा कन्वेंशन 1960 को भी इन्होंने, जो कि इंटरनेशनल लॉ से रिलेटेड कन्वेंशन हुई थी 1960 में जेनेवा में, इसको भी भारत ने लागू किया है अपने कानून के अंदर। क्वेश्चन नंबर 47, ओके 47, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय आईपीसी, जिसका आईपीसी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? दोस्तों आपको पता होगा जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है वो मतलब अलग है आईजेसी से, ठीक है, और ये एक स्वायत्त संस्था है, ठीक है, ये एक स्वायत्त संस्था है। तो देखते हैं इसका कौन सा इसका कथन सही नहीं है। संयुक्त राष्ट्र के सम्मेलन ने 18 जुलाई 1998 को अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय की संविधि को अंगीकार किया था। बिल्कुल नहीं, संयुक्त राष्ट्र के सम्मेलन ने इसको अंगीकार नहीं किया है अभी तक, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है, जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये संयुक्त राष्ट्र संघ का एक अंग नहीं है, लेकिन ये एक स्वतंत्र संगठन है, इसलिए इसको अंगीकार करने की तो कोई यहाँ पे ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि इसका अंग है ही नहीं, ठीक है। इसकी संवधि 1 जुलाई 2002 को लागू हुई है, बिल्कुल 2002 से ये फंक्शन में आया है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय के 4 अंग हैं, presidency, judicial division, office of the prosecutor और रजिस्ट्री। बिल्कुल सही बात है, ये चार तीनों सही है, लेकिन इसका ए गलत है, ठीक है, तो ए इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 48, संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने निम्नलिखित में से किस वर्ष विकलांग व्यक्तियों के अधिकारों पर कन्वेंशन किया था? डिसेबल्ड पर्सन के लिए कन्वेंशन किया गया है 2006 के अंदर। उसके बाद और भी हुआ है, आपने एक बार चेक कर लेना है, डिसेबल के ऊपर हुआ है, कब हुआ है। सूची 1 को सूची 2 से मिलाना है और इसमें संयुक्त राष्ट्र की आम सभा की समितियां दी गई है और समितियों से संबंधित मसले दिए गए हैं, ठीक है। प्रथम समिति, द्वितीय और चार समितियां इसमें बताई गई है और चारों समितियां बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंटरनेशनल सिस्टम को इसने बहुत ज़्यादा प्रभावित किया था। तो सबसे प्रथम जो समिति बनी थी, आप सभी लोगों को पता होगा, ये निशस्त्रीकरण से और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा से रिलेटेड समिति बनी थी, निशस्त्रीकरण और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा से रिलेटेड बनी थी। और जो दूसरी बनी थी वो आर्थिक एवं वित्तीय नियंत्रण और उसके मसलों से रिलेटेड बनी थी। तृतीय बनी थी आपकी सामाजिक, मानवीय और सांस्कृतिक कार्यक्रम से रिलेटेड, और चौथी बनी थी विशिष्ट राजनीतिक विऔपनिवेशीकरण से रिलेटेड, डीकोलोनाइजेशन से रिलेटेड ये बनी थी। तो इसका करेक्ट 49 का करेक्ट आंसर है ए। क्वेश्चन नंबर 50, अभिकथन एक को आपने हाँ, अभिकथन और रीजन का ये, शीत युद्ध की समाप्ति पर अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में वैचारिक राजनीति में परिवर्तन का सूचक था। बिल्कुल सही बात है। जैसे ही शीत युद्ध की समाप्ति होती है तो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो आइडियोलॉजिकल एक कन्फ्लिक्ट था, आइडियोलॉजिकल एक कट्टरता थी कि हम पूंजीवादी है और वो साम्यवादी है, उसमें कहीं ना कहीं परिवर्तन आया। तो बिल्कुल सही बात है। धार्मिक कट्टरतावाद सुरक्षा के प्रति एक खतरा पैदा करती है, ये भी सही है, लेकिन इसका अभिकथन से कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि जो शीत युद्ध था उसमें धार्मिक कट्टरता की बात नहीं थी, उसमें आइडियोलॉजिकल कट्टरता की बात थी। तो इसका मतलब है ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या नहीं है। दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी हो गई थी क्योंकि मुझे एक्सप्लेनेशन में थोड़ा टाइम लग गया था। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, आप चाहते हैं कि मैं ऐसे ही डिस्क्राइब करूं तो प्लीज़ कमेंट में लिखें। अगर आप चाहते हो कि मैं 30 मिनट के अंदर इसको कंक्लूड करूं तो आप प्लीज़ वो भी मुझे बता दें। Thank you, thanks for watching.